Good morning children. Welcome to my online study English class. Today's our topic is articles. I have made this video for articles. Articles is a English structure like verb, noun, etc. Articles जब हम रिकॉल करते हैं तो थोड़ा बच्चों के लिए कंफ्यूजन होता है कि आर्टिकल्स कौन कौन से हैं, ये कैसे काम करते हैं, जल्दी से ये चीज़ हमारे दिमाग में नहीं आती है। तो मैं इसके लिए आपको एक शॉर्टकट बताती हूँ। उसे जैसे ही आप आर्टिकल्स को देखोगे तो आप जल्दी ही समझ जाओगे कि इसमें कौन सा आर्टिकल्स लगेगा। आर्टिकल्स का मतलब क्या होता है? इसका मतलब कोई होता है। जो वर्ड्स जो अकेला होने का एहसास कराता है वह आर्टिकल्स कहलाते हैं। किसी एक एक के लिए यूज़ किया जाता है। अब मैं बताऊंगी कि ए, एन और द कहाँ कहाँ यूज़ किए जाते हैं। आपको ये तो पता ही होगा कि वॉवल्स कौन कौन से हैं। इंग्लिश में vowels A, E, I, O, U, ये है हमारे इंग्लिश के वॉवल्स। जहाँ पर ये वॉवल्स का स्टार्टिंग होती है वहाँ हम ए एन का यूज़ करते हैं और उसके अलावा कई वस्तुओं के आगे हम लोग ए का यूज़ ही करते हैं। लाइक that book, book में स्टार्टिंग बी से है तो यहाँ हम लोग बी वॉवल्स में, किसी भी वॉवल्स में नहीं है तो हम यहाँ ए का यूज़ करेंगे। A book, cow, a cow, fan, a fan, lock, a lock, monkey, a monkey, horse, a horse. उसी तरीके से अब यहाँ देखिए एप्पल, एप्पल ए साउंड में आता है, वॉवल्स है, तो यहाँ हम लोग एन का यूज़ करेंगे। A N N, an apple, an ice, an elephant, an owl, an egg, An ox. इसी तरीके से जहाँ पे वॉवल्स आते हैं वहाँ एन का यूज़ होता है, और इसके अलावा जहाँ पर सिर्फ वन थिंग के लिए वहाँ ए का यूज़ ही किया जाता है। आज मैं सिर्फ आपको ए और एन का यूज़ ही बताऊंगी। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको द का यूज़ बताऊंगी। Okay, thank you.